Bombay Talkies वो जगह है जहां dilip kumar और ashok kumar जैसे स्टार्स पैदा हुए थे। bombay talkies वो जगह है जहां हिंदुस्तान की पहली 1 करोड़ रुपए कमाने वाली फिल्म बनी थी। और bombay talkies वो जगह भी है जो एक दिन अचानक ही बंद हो गई। आज इस वीडियो में मैं आपको bombay talkies की कहानी सुनाऊंगा। मेरा नाम है Rahul and this is 70mm with Rahul. Bombay Talkies को स्टैब्लिश किया गया था 1934 में बॉम्बे में ही, लेकिन बॉम्बे से थोड़ा बाहर। बॉम्बे का एक सबर्ब है मलाड, वहां पर आज मलाड में ऊंची ऊंची बिल्डिंगें हैं, बहुत सारा ट्रैफिक है, लेकिन 1934 में यहां पर कोई नहीं था। वहां पर काफी जमीन थी जिसे हिमांशु राय और devika rani ने खरीदी और bombay talkies बनाया। bombay talkies के फाउंडर्स हिमांशु राय एंड devika rani हिंदुस्तान के बाहर काफी वक्त गुजार के वापस आए थे। उन्होंने वेस्टर्न फिल्म मेकर्स से बहुत कुछ एडवांस टेक्निक सीखी थी जो उस जमाने में इंडिया में मौजूद नहीं थी। इसलिए जब bombay talkies शुरू हुआ तो यहां पर वो सब कुछ था जो उस जमाने में हिंदुस्तान के किसी और फिल्म स्टूडियो में नहीं था। फॉर एग्जाम्पल, ऐसे स्टूडियोज जो साउंड प्रूफ हो और जहां पर आवाज गूंजती ना हो। For example, film processing labs जो शूट की गई फिल्मों के नेगेटिव से वो पॉजिटिव फिल्में बनाती थी जिससे लोग थिएटर में फिल्में देख सकें। bombay talkies में अलग एडिटिंग रूम्स थे और फिल्मों को रिलीज करने से पहले जब फिल्मों को देखा जाता है, यानी कि प्रीव्यू, वो प्रीव्यू करने के लिए भी एक अलग से थिएटर था। 1934 वो वक्त था जब फिल्म मेकिंग के बारे में इंफॉर्मेशन हिंदुस्तान में ज्यादा लोगों को नहीं थी। कहां कैमरा लगना है, कहां से लाइट आनी है, वगैरह वगैरह, ये सब हिंदुस्तान के लोगों को मालूम नहीं था। तो हिमांशु राय और devika rani ने जब bombay talkies बनाया तो वो बाहर से, यानी कि यूरोपियन टेक्नीशियंस को इंडिया लेकर आए। For example, director Franz Osten और मशहूर कैमरामैन जोसेफ वर्स्चिक। जब European cameraman, lightman, editors, directors और पूरी यूरोपियन टीम आई तो यूरोपियन प्रोफेशनलिज्म को साथ में लेके आई। उस जमाने में bombay talkies एक बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड यूनिट लगता था, एक ऐसा कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर नजर आता था जो शायद हिंदुस्तान ने उससे पहले फिल्म मेकिंग में नहीं देखा था। और मैं यहां पे कॉर्पोरेट वर्ड इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि उस जमाने में सारे के सारे लोग जो bombay talkies में काम करते थे सबको एक मंथली मेहनताना मिलता था। तो ashok kumar हो या dilip kumar, मधुबाला हो या लीला चिटनिस, सब लोग एक मंथली सैलरी लेते थे bombay talkies से। और जिस तरह किसी एम्प्लॉय को इजाजत नहीं होती कि वो एक एम्प्लॉयर के रहते हुए किसी दूसरे एम्प्लॉयर के साथ काम करे, किसी भी आर्टिस्ट को इजाजत नहीं थी कि वो bombay talkies के अलावा किसी फिल्म मेकर के साथ काम करे। bombay talkies ने जो पहली फिल्म बनाई थी वो थी 1935 में रिलीज हुई जवानी की हवा, स्टारिंग devika rani. इस फिल्म ने कुछ खास कमाल नहीं दिखाया, लेकिन अगले ही साल 1936 में दो ऐसी फिल्में आई जिसने bombay talkies को पूरे हिंदुस्तान में फेमस कर दिया, जीवन नैया और अछूत कन्या। इन दोनों ही फिल्मों के हीरो थे हमारे दादा मुनि ashok kumar और हीरोइन थी bombay talkies की फाउंडर devika rani. Himanshu Rai और devika rani तो bombay talkies के मालिक थे। उस पूरे स्टूडियो को चलाती थी एक बहुत अच्छी टीम, उनके कुछ बहुत अच्छे मैनेजर्स। उनमें से कुछ खास नाम हैं जैसे कि ज्ञान मुखर्जी जो सारे टेक्नीशियंस के सुपरवाइजर थे, और राय बहादुर चुन्नीलाल जो प्रोडक्शन कंट्रोलर थे। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट इंसान थे शशाधर मुखर्जी। ये bombay talkies के सबसे बड़े प्रोड्यूसर थे, यानी bombay talkies में बनने वाली सारी फिल्मों पर पैसा लगाते थे। ashok kumar साहब को भी bombay talkies शशाधर मुखर्जी ही लाए थे, क्योंकि ashok kumar साहब की बहन सती देवी के हस्बैंड थे शशाधर मुखर्जी। 1940 में हिमांशु राय गुजर गए और उनके गुजरने के बाद स्टूडियो की मालकिन बन गई devika rani. अब प्रॉब्लम यह हुई कि devika rani और शशाधर मुखर्जी के बीच में स्टूडियो को कंट्रोल करने की टसल शुरू हो गई। एक तरफ devika rani थी और दूसरी तरफ थे शशाधर मुखर्जी और उनके साले ashok kumar, ज्ञान मुखर्जी एंड राय बहादुर चुन्नीलाल। devika rani और शशाधर मुखर्जी की टीम के बीच में फ्रिक्शन बनी रही और बनती रही bombay talkies की फिल्में। कंगन, बंधन, झूला नाम की फिल्में आई, उन्होंने कुछ काम भी किया, लेकिन फाइनली ashok kumar और bombay talkies की किस्मत चमकी जब फिल्म किस्मत रिलीज हुई 1943 में। किस्मत हिंदुस्तान की पहली फिल्म बनी जिसने बॉक्स ऑफिस पर 1 करोड़ से ज्यादा रुपया कमाया। Can you imagine, 1943 और 1 करोड़ रुपया। कभी कभी बहुत पैसा आने से लोगों के बीच दरार भी पड़ जाती है। शशाधर मुखर्जी, ashok kumar और ज्ञान मुखर्जी ने यह डिसाइड किया कि अब हम devika rani के साथ काम नहीं कर पाएंगे। तीनों ने ही राय बहादुर चुन्नीलाल के साथ मिलके फिल्मिस्तान स्टूडियो बनाया। Let me tell you कि राय बहादुर चुन्नीलाल कोई और नहीं, म्यूजिक डायरेक्टर मदन मोहन के पिताजी थे। bombay talkies की हर फिल्म के हीरो ashok kumar के अलग हो जाने की वजह से devika rani को अब अपनी फिल्मों के लिए एक नया हीरो चाहिए था। उन्होंने मोहम्मद यूसुफ खान को ढूंढ निकाला और उनको नाम दिया dilip kumar. अगले ही साल dilip kumar की पहली फिल्म रिलीज हुई अंडर bombay talkies का बैनर, नाम था ज्वार भाटा। फिल्म ने कोई खास कमाल नहीं दिखाया। 1945 में devika rani जो परेशान हो चुकी थी bombay talkies के झगड़ों से और फिल्म्स के ना चलने से, उन्होंने रशियन पेंटर स्वेतोस्लाव रोरिच से शादी कर ली, bombay talkies के अपने सारे शेयर्स बेच दिए और फिल्म इंडस्ट्री छोड़ के हमेशा के लिए चली गई। अपने दोनों ही फाउंडर्स हिमांशु राय और devika rani के चले जाने से Bombay Talkies की ऐसी हालत हो गई जैसे कि बिना माँ बाप का बच्चा। बहुत सारे एम्प्लॉइज जुड़े हुए थे bombay talkies से और कई लोगों ने रिक्वेस्ट की ashok kumar साहब को, शशाधर मुखर्जी को कि आप हमारी हेल्प कीजिए। ashok kumar साहब को कुछ फीलिंग्स थी bombay talkies के लिए, वो जगह जहां से उन्होंने अपना करियर शुरू किया था। bombay talkies के लिए ashok kumar साहब ने एक प्लान बनाया। उन्होंने ये फैसला किया कि bombay talkies की अगली फिल्म को मैं प्रोड्यूस करूंगा। ये फिल्म थी मिलन, जो 1946 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म के लीडिंग हीरो थे वही आर्टिस्ट जो ashok kumar साहब के जाने के बाद bombay talkies आए थे एक मंथली सैलरी पर, dilip kumar. ashok kumar ने bombay talkies की एक और फिल्म पर भी पैसा लगाया जो 1948 में रिलीज हुई। फिल्म का नाम था जिद्दी। इस फिल्म के लीडिंग हीरो थे देव आनंद। मिलन और जिद्दी तो फ्लॉप हो गई, लेकिन ashok kumar ने bombay talkies के लिए एक और फिल्म में पैसा लगाया। इस फिल्म के लिए ashok kumar ने dilip kumar या देवानंद जैसे किसी न्यूकमर को नहीं लिया, उन्होंने हिंदुस्तान के उस वक्त के सबसे बड़े एक्टर को लिया, खुद ashok kumar को, और उनके साथ थी मधुबाला। इसके साथ साथ ashok kumar ने इस नई फिल्म के लिए एक ऐसे डायरेक्टर को लिया जिसने आज तक इससे पहले कोई फिल्म डायरेक्ट नहीं की थी। एक यंग लड़का था जिसने बहुत अच्छी कहानी लिखी थी और जिसमें डायरेक्टर पोटेंशियल ashok kumar ने पहचान लिया। यह फिल्म थी 1949 में रिलीज हुई महल, और वो लड़का जिसने महल की कहानी भी लिखी थी और पहली बार कोई फिल्म डायरेक्ट कर रहा था, वो थे कमाल अमरोही, जिन्होंने बाद में जाके पाकीज़ा बनाई। महल एक सुपर डुपर हिट हो गई और ऐसा लगा कि bombay talkies की बिगड़ती हालत अब ठीक हो जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। 1950s आया और उसके बाद एक फ्लॉप्स की झड़ी सी लग गई। कुछ ऐसी फिल्में जिसमें ashok kumar साहब का पैसा लगा था और वो खुद भी काम कर रहे थे, वो तक बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप करने लग गई। फॉर एग्जाम्पल 1950 में रिलीज हुई मशाल, या फिर 1952 में रिलीज हुई तमाशा, जिसमें ashok kumar के साथ देवानंद भी थे। यहां तक कि बिमल रॉय, जिन्होंने 1952 में bombay talkies के लिए मां नाम की फिल्म बनाई, वो फिल्म भी फ्लॉप हो गई। इन सारी फ्लॉप्स के बाद ashok kumar साहब ने यह तय किया कि मैं bombay talkies की और किसी फिल्म के लिए पैसा नहीं लगाऊंगा। और तोलाराम जालान, जो उस वक्त bombay talkies के मालिक थे, उन्होंने 1953 में इस स्टूडियो को बंद कर दिया। उस वक्त bombay talkies के बैनर के अंडर में एक फिल्म बन रही थी जो कंप्लीट जरूर हुई, जो अगले साल रिलीज हुई 1954 में। इस फिल्म में थे देवानंद, ashok kumar और मीना कुमारी। फिल्म का नाम था बादबान। ये bombay talkies की आखिरी फिल्म थी और इसी फिल्म के साथ bombay talkies अपनी शुरुआत के 20 साल बाद फाइनली ऑफिशियली बंद हो गया। आज bombay talkies एक खंडहर है जिसे आप बंबई के मलाड एरिया में देख सकते हैं। और अगर आपको देखनी है गुरुदत्त एंड dilip kumar के बीच में ईगो क्लैश, तो हमारा ये वाला वीडियो देख लेना। मैं आपको जल्दी मिलूंगा न्यू वीडियो। टाटा।